देश की जीवन रेखा भारतिय रेल नी 179 साल के एतिहासिक सफर में अभूत पूर्व उपलब्धी हासिल की है 16 अप्रेल 1853 को देश की पहली ट्रेन बोरी बंदर मुंबाई स्टेशन से ठाने के मध्य चलाई गई थी तब से लेकर अब तक भारतिय रेल निरंतर प्रगती के लौह पत पर अग्रसर है आजादी के बाद रेलवे ने विकास की नई रफतार पकड़ी और जो सफर भाप के एंजिन से शुरू हुआ था वो वर्तमान में स्वदेशी तकनीक से निर्मित अत्याधुनिक सेमी हाई स्पीड वंदे भारत ट्रेन तक पहुँच चुका है और ये सफर जल्द ही बुलिट ट्रेन के लक्ष को भी हासल करने वाला है अपनी इस विकास यात्रा में इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर यात्री सुवधाओं तक स्पीड से लेकर सुरक्षा तक हर क्षेत्र में रेकॉर्ड उपलब्धी हासल की है गुजरात के गांधी नगर कापिटल और मध्यप्रदेश के रानी कमलापती जैसे रेलवे स्टेशन विश्वस्तरिय सुवधाओं की शानदार मिसाल पेश कर रहे हैं आधुनिक भारत की आधुनिक तस्वीर पेश करने वाली स्वधेशी स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली कवच पर आज हर देश वासी को गर्व है डिजिटल इंडिया के निर्मान में अपना योगदान देते हुए भारतीय रेल तेजी से डिजिटाइज हुई है अपनी सेवा, सुरक्षा, समर्पन के कारण भारतीय रेल आज भी देश की लाइफ लाइन बनी हुई है